स्वराज्य अधिकारी का जो चार्ट है कि मन जो संकल्प शक्ति है, तो आज बाबा ने जो कहा था कि इधर उधर जाते नहीं, अटेंशन प्लीज, बाबा ने बार बार कहा ना, तो आज संकल्पों का लिए अटेंशन प्लीज। तो बार और फिर बाबा ने जो वरदान कहा छत्र छाया, और मुरली में कहा मन मना भव, तो पूरे दिन में बाबा की छत्र छाया, ये याद रूपी छत्र छाया की फीलिंग मेरे साथ, तो पहले तो बार बार संकल्प इधर उधर तो नहीं गए, तो जब भी समय मिला मैं बाबा के साथ की फीलिंग करी, उसमें रहे हम, तो वो फीलिंग में आना, बार बार उस फीलिंग को लाना। और अब चेंज क्या करना है कि पूरे दिन, इनफैक्ट मुझे ये लगा कि हम अगर ये करें कि पूरे दिन बाबा मेरे साथ है, मेरे सामने है, ये फीलिंग करे। जैसे बाबा ऑलवेज मेरे सामने, बड़ी दादी को जब पूछा विशेषकर लास्ट दिनों में, तो दादी कहती देखो बाबा, एक बहन ने पूछा था ना, कल ही मैंने सुना, तो वो कहाँ की बहन थी बता रही थी, तो फिर बोला कि देखो बाबा सामने है। फिर बोला बा, बा, कौन से बाबा है? बोला दोनों बाबा होते ही है, मतलब अव्यक्त रूप में वो बाबा सामने। तो बा, दादी को बोला मेरा एक भी मिनट ऐसा नहीं होता है जो बाबा मेरे साथ मुझे दिखाई न दे। ये है लास्ट, ये स्टेज है। तो हम ये पुरुषार्थ करें आज पूरे दिन, कितना समय बाबा नहीं याद रहा, <laughs> कितना समय याद रहा वाला नहीं, तो कितना समय बार बार जैसे बाबा सामने है, बाबा बैठा है, बाबा इधर है, अटेंशन प्लीज, मन मना भव। तो मन के ऊपर राज्य, आज मन के संकल्पों को इस तरह हमें करना है। तो ये हुआ मन के ऊपर राज्य। अब बुद्धि के ऊपर राज्य, तो बुद्धि के ऊपर राज्य, तो उसमें डिसीजन पावर, बुद्धि अर्थात डिसीजन पावर, तो इसमें अब चेक करना है। नेक्स्ट, परखने और निर्णय करने की शक्ति बुद्धि में है। निर्णय करना, डिसाइड करना। आज बाबा ने कितनी बार कहा कि बच्चे टाइम थोड़ा है, तो क्या मैंने ये डिसाइड किया है या हम केवल सुनते हैं? इस पे हमें देखना है कि मेरा क्या इसका फीलिंग है, टाइम कम है, कर लेंगे, बहुत थोड़े, बहुत समय पड़ा है, ऐसा तो नहीं चलाते। बाबा ने आज कहा ना कुछ घंटे बचे हैं, तो ये अगर मुझे एक थोड़ा भी मिस हुआ आज का, मिस मुझे मिस हुआ ये फील करे, ये चेक करना है। तो चेंज है कि अपने प्रति बहुत स्ट्रिक्ट रहना है, सारा टाइम याद में रहते, याद में रहना, और कोई भी श्रेष्ठ कर्म जो है वो इमीडिएट करना है। कोई भी श्रेष्ठ कर्म, टाइम कम है, किसके लिए टाइम कम है? श्रेष्ठ कर्म के लिए। लौकिक कार्य वो तो वैसे भी टाइम पे हो जाएँगे, लेकिन जो हम पेंडिंग रखते हैं ना, आज योग नहीं करेंगे, आज ऐसा नहीं, कल कर लेंगे, आज थोड़ा रिलैक्स हो जाते हैं, ये है। अमृत वेले के बाद भी सो जाते हैं। दीदी क्या कहाँ करती थी मनमोहिनी दीदी? अमृत वेले के बाद जब बिस्तर को देखो तो देखो वहां कोबरा है। <laughs> हो, बहुत समय जो अमृत वेले के बाद सोते हैं, मतलब बहुत टाइम है उनके लिए। देखो जो ऑफिस में जाने वाले उनके लिए एक तो थोड़ा सा अलग बात है कि थोड़ा गैप ले, ऑफ कोर्स उसमें हम ऐसे टफ भी ना हो, लेकिन एक फैंटेसी है, आलस आ रहा है, ये मतलब बहुत टाइम है। तो हम जो अब कल आज पूरे दिन चेक करेंगे, स्ट्रिक्ट रहेंगे कि मैं इस बातों में स्ट्रिक्ट हूँ, मेरे लिए टाइम कम है। जो स्टूडेंट्स होते हैं वो ऐसे सोच सकते हैं, सिर पर एग्जाम बैठा है, प्रोफेशनल एग्जाम देना है चार्टर्ड अकाउंटेंसी की, कैसे मनोज भाई? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल रिलैक्स नहीं। तो ये टाइम बहुत कम है, जो भी मुझे श्रेष्ठ कर्म करना है अभी करना है, आज भी नहीं। तो ये बुद्धि ने डिसाइड किया है, क्योंकि जब डिसाइड किया है तभी आप हम एंटर कर सकते हैं आज का चार्ट। अगर मैंने डिसाइड ही नहीं किया है कि हाँ बहुत टाइम है, चाहे हम कुछ भी लौकिक कार्य करते लेकिन बैक ऑफ द माइंड हो कि टाइम बहुत कम है। नहीं, स्टूडेंट्स को जब एग्जाम में जाना होता है हर काम में, फिर बैक ऑफ द माइंड होता है ना, टाइम बहुत कम है, जल्दी करो, अगर वो चाहे वो कुछ एंटरटेनमेंट के लिए जाते भी है लेकिन बैक ऑफ द माइंड. तो ये आज डिसाइड, बुद्धि में डिसीजन पावर, तो मतलब मैंने बुद्धि पर राज्य किया। और तीसरा है संस्कार। संस्कार कल का हमने पॉइंट लिया क्योंकि कल का नहीं लिया था, तो संस्कार है हिम्मते बच्चे मददे बाप, ये संस्कार, श्रेष्ठ संस्कार, हिम्मत, हिम्मते बच्चे मददे बाप। तो चेक करना है ये हिम्मत वाला नेचर हो, राजा मतलब ही हिम्मत वाला। हम होगा या नहीं होगा, हम करे या नहीं करे, कर पाएंगे या नहीं, डाउट वाला नहीं। तो चेंज करना है, क्योंकि उसमें जो बाबा ने मुरली में कहा था उसमें विशेष ये था कि कोई भी इनिशिएटिव, सेवा की इनिशिएटिव लेनी हो तो एक राय लेकर फिर हिम्मत रखना है, और हिम्मत रखेंगे फिर मदद मिलेगी। तो हिम्मत रखने का बहुत अच्छा बाबा ने उसमें बताया कि हिम्मत राय लेकर, ऐसा भी नहीं कि भाई मैं तो करना हूँ, मुझे तो करना है, हिम्मत मेरी तो बहुत हिम्मत है, मुझे तो करना है, लेकिन राय भी लेनी है, लेकिन उसके बाद चाहिए हिम्मत। हिम्मत का स्टेप तो चाहिए ही चाहिए। सेवा की बात थी ना, सेंटर खोलना है तो ये राय लेते हैं हम, मीटिंग बुलाते हैं, राय लेते हैं सबका, लेकिन फिर हिम्मत चाहिए। तो कोई भी श्रेष्ठ कर्म में हिम्मत की नेचर हो, ये नहीं कि अ, जैसे इवन पवित्र रहना है, ये भी एक हिम्मत का कदम है। पहले अपना संकल्प पूरा दृढ़ चाहिए, इसको कहेंगे हिम्मत, जो बाबा देखता है। उसके बाद फिर बाबा की मदद, फिर बाबा की मदद मिलने से फिर और हिम्मत बढ़ती है। लेकिन पहले से ही बाबा की मदद है तो कोई भी संस्कार में क्या मेरी हिम्मत है करने की कि नहीं। आज जैसे आज डिसाइड कर लिया कि मैं सारा समय मुझे वो कैलकुलेट करूंगी जिस मोमेंट्स को मैंने बाबा को याद नहीं किया, ये भी एक हिम्मत का कदम है। पुरुषार्थ करना ये भी हिम्मत का कदम है। तो हिम्मत वाला नेचर होना चाहिए। जो रिस्क टेकर्स होते हैं ना, कंपनी में प्रमोशन जो मिलता है किस बेसिस पे मिलता है?
रिस्क टेकर्स। तो ये रिस्क लेने की नेचर हो। रिस्क एक्चुअली दुनिया में उसको रिस्क बोलते हैं, यहाँ तो बाबा कहते हैं हिम्मत मदद आपकी। तो हिम्मत के संस्कार अर्थात राजाई संस्कार। तो अब हम फाइव मिनट्स आइडेंटिफाई करें अपने संस्कारों को, डीप मेडिटेशन करें, क्या कारण है जो मैं।